Hello my dear friends, a very warm welcome to our series of current affairs cut short. तो दोस्तों ये जो सीरीज है स्पेशली आपको हेल्प करेगी प्रीलिम्स 21 के प्रीलिम्स में, ठीक है। और आज का जो हमारा टॉपिक जो हम डिसाइड करने जा रहे हैं that is Medical Oxygen, ठीक है। क्या है आज का टॉपिक? Medical Oxygen. दोस्तों आप सभी को पता है Medical Oxygen रिसेंटली बहुत ज़्यादा शॉर्टेज में थी, बहुत ज़्यादा शॉर्टेज में थी और इससे बहुत ज़्यादा पॉलिटिक्स खेली जा रही थी, जिसको कुछ टर्म से हम डर्टी भी कह सकते हैं, कुछ हद तक अकाउंटेबिलिटी से पल्ला झाड़ना भी कह सकते हैं, ठीक है। स्टेट गवर्नमेंट सेंटर पे आरोप लगा रही थी और कुछ कभी-कभी सेंटर गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट्स पे आरोप लगा रही थी कि आपकी गलती है, आपने काम नहीं किया, ठीक है। और इसके अलावा इमरजेंसी के टाइम पे कई बार इंफ्रास्ट्रक्चर के बजाय और दूसरे कामों को प्रायोरिटी दी गई, है ना। तो सारी पॉलिटिक्स के चक्कर में हमें नहीं पड़ना है, हमें यूपीएससी का क्लियर करना है प्रीलिम्स, ठीक है, जो कि आने वाला है, और वहाँ Medical Oxygen बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो सबसे पहले आप एक क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए, आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है, आप जरूर कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए और इस वीडियो पूरा देखिए ताकि आपको और नॉलेज मिले, ठीक है। अगर नहीं पता है, ठीक है, अगर आपको एक भी स्टेटमेंट में डाउट है तब तो ये आपको मस्ट है देखना ये पूरा वीडियो, और उसके बाद हम एंड में इसका सॉल्यूशन भी देखेंगे, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट मैं पढ़ रहा हूँ, तीन स्टेटमेंट यहाँ दिए हुए हैं, आपको बताना है कौन-कौन से स्टेटमेंट करेक्ट हैं। ऑप्शंस आपके सामने 1 and 2, 2 and 3, 3 only and 1 and 3 only, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट है Bowman's capsules are the site of oxygen exchange, ठीक है। इसके बाद आता है आपके पास medical oxygen also has 21% oxygen mixed with nearly 75% nitrogen to avoid oxidation of lungs. तीसरा स्टेटमेंट है pressure swing absorption PSA plants use zeolite to absorb nitrogen in order to produce medical oxygen. I hope बिल्कुल क्लियर स्टेटमेंट्स है आपके सामने, ठीक है, और आप इसको सॉल्व कर पाएँगे थोड़ा बहुत, ठीक है। एलिमिनेशन भी ट्राई कीजिए जरूर से और एंड तक देखिए ताकि आपको इसका सही आंसर पता चल पाए। चलिए अब कॉन्टेक्स्ट की बात करते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी न्यूज़ को या किसी भी टॉपिक के इंपॉर्टेंस के लिए, ठीक है। तो आप सभी को पता है अभी जब हमारे यहाँ सेकेंड वेव आई कोरोना की, ठीक है, तो पूरे देश में ऑक्सीजन की कमी पड़ी। हर कोई जिसको भी जहां भी किसी बड़े पर्सन को जानता था वो उसको अप्रोच कर रहा था कि सर प्लीज़, आ, ऑक्सीजन की इंतजाम करवा दीजिए, ऑक्सीजन का इंतजाम करवा दीजिए। यूपी गवर्नमेंट ने इमीडिएट बेसिस पे आपका एक ऑक्सीजन कंसंट्रेटेड प्लांट भी इस्टेब्लिश किया था खुद के दम पे, ठीक है। और बहुत सारी स्टेट गवर्नमेंट्स इसका पूरा ब्लेम किस पे डाल रही थी, सेंटर पे डाल रही थी, और सेंटर अपने हाथ खड़े करके ये बोल रहा था कि स्टेट गवर्नमेंट्स की ये जिम्मेदारी थी, ठीक है। Although state government, central government ने भी काम किया, ऐसी बात नहीं है नहीं किया किसी गवर्नमेंट ने काम, ठीक है। तो आप किसी को ब्लेम नहीं कर सकते क्योंकि बहुत सारी सिचुएशन अनफोर्सीन थी, ठीक है, पहले से हमने एस्टिमेट नहीं किया था, ठीक है। और इसके अलावा कुछ डेमोक्रेटिक प्रोसेसेस के चलते भी कई बार हमारे पॉलिटिशियंस का ध्यान किसी और तरफ था, जिसके कारण हम ये सेकेंड वेव को इतना सीवियर रूप ले लेगा इसको भांप नहीं पाए थे। हालाँकि इंडिकेशंस पूरे थे, अगर आप देखिए तो दिल्ली एंड मुंबई में बहुत ज़्यादा केसेस राइज हो रहे थे और ऑब्वियस ही बात है Delhi and Mumbai both have huge migrant population from almost whole of India. पूरे देश भर से वहाँ पे लोग जाते हैं, काम करते हैं और वापस अपने यहाँ रेम्यूनरेशन भेजते हैं, खुद भी आते हैं। तो ऑब्वियस ही बात है वहाँ से कोरोना एक बार जब वहाँ पे इतना चपेट में ले लेगा तो पूरे देश में फैलेगा ही फैलेगा, ठीक है। तो हाँ, ये हमें जज कर लेना चाहिए था, बट ठीक है, कई बार हम डेमोक्रेटिक प्रोसेस में नहीं हो पाती हैं चीज़ें, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले ये समझते हैं Medical Oxygen क्या है दोस्तों। Medical oxygen is high purity oxygen. High purity का मतलब क्या है, ध्यान दो यहाँ पे, हाई प्योरिटी का मतलब क्या होगा, मिनिमम 90%। कितना? मिनिमम 90%, मतलब ये 99% तक भी जा सकता है। और इसीलिए मेडिकल, अ, यूजेज के लिए आप देखेंगे तो मैक्सिमम इंडस्ट्रियलिस्ट ने, जो कि Industrial Oxygen प्रोड्यूस करते थे अपने यहाँ डिफरेंट डिफरेंट प्रोसीजर्स के लिए, उन्होंने अपने ऑक्सीजन प्लांट्स या ऑक्सीजन जनरेशन को, अ, यूज को चेंज कर दिया सडनली, इंडस्ट्रियल की बजाय उसको Medical Oxygen बना करके सप्लाई करने लग गए और हेल्प करने लग गए पूरे देश की इस सेकेंड वेव से लड़ने में, ठीक है। तो ध्यान दो यहाँ पे, आ, ये बेसिकली हाई प्योरिटी ऑक्सीजन होती है जो कि हॉस्पिटल्स एंड क्लिनिक्स के द्वारा यूज़ की जाती है और इसमें मिनिमम 90% ऑक्सीजन होता है दोस्तों, ध्यान रखना मिनिमम 90%, ठीक है। अब आप बोलोगे सर ये लंग नहीं जलाएगा, ठीक है, डेफिनेटली दोस्तों अगर आप रेगुलर बेसिस पे ये हाई कॉन्सेंट्रेशन वाली ऑक्सीजन लोगे तो आपके जो एल्वियोली सेल्स हैं वो जल जाएँगे। बट होता क्या है, जब हमारे लंग्स में न्यूमोनिया होता है, ठीक है, न्यूमोनिक लाइक कंडीशंस होती हैं, फ्लूइड भर चुका होता है, तो हमारा लंग ऑलरेडी स्ट्रेस में होता है, ठीक है, हमारी बॉडी ऑलरेडी स्ट्रेस में होती है और उस समय सडनली हमें बूस्ट, बूस्ट चाहिए होता है हमारी इम्यूनिटी को, और वो बूस्ट ये Medical Oxygen प्रोवाइड करवाती है, ठीक है। हमारे ब्लड में जब oxygen, oxygen saturate high amount में होता है तो फिर काफ़ी ज़्यादा मात्रा में हमें इम्यूनिटी को बूस्ट मिलता है, हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट मिलता है और उसके कारण हम बेटर तरीके से डिजीज से फाइट कर पाते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना minimum 90% oxygen is the criteria with 5% nitrogen and 5% argon. क्यों? क्योंकि ये न्यूट्रल गैसेस होती हैं, आप उसके साथ वो क्या कहते हैं क्लोरोफॉर्म नहीं मिला सकते हो, ठीक है। मान चलो आदमी बेहोश हो गया वहीं पे या डेथ हो गई, ठीक है, ये काम नहीं कर सकता। तो इसीलिए हम लोग ऐसी गैसेस मिलाते हैं जो इनर्ट हों, ठीक है। हमारे एटमॉस्फेयर में भी आप देखिए तो 79% के अराउंड नाइट्रोजन है, अराउंड बोल रहा हूं, ठीक है, एंड 20.8% के अराउंड ऑक्सीजन है, ठीक है। और उसके बाद फिर आप देखोगे तो आर्गॉन एंड अदर गैसेज आती हैं, ठीक है, argon, carbon dioxide, methane, water, H two O, ये सारी गैसेस बहुत न्यूमिस मतलब मिनिस्क्यूल कंपोनेंट बनाती है एटमॉस्फेयर का, बहुत छोटा कंपोनेंट बनाती है हमारे एटमॉस्फेयर का, ठीक है।
चलो, जब ये सब चीज़ें क्लियर हो गई तो आगे चलते हैं। पहली चीज़, how is oxygen manufactured, कैसे बनाते हैं, ठीक है। तो हम जो एयर ब्रीथ करते हैं आप यहाँ देख सकते हो, नियर अबाउट 78% नाइट्रोजन होता है, ऑक्सीजन 20.9% होता है, ऑर्गन का कंसंट्रेशन देखिए 0.9 पर जीरो होता है, ठीक है। तो दोस्तों ये हायरार्की भी आज की डेट में इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यूपीएससी हो सकता है Medical Oxygen के बजाय यहाँ स्टैटिक पार्ट पे बिल्कुल उठ करके सवाल पूछ ले, ठीक है। जो दूसरे कार्बन डाइऑक्साइड का परसेंटेज भी आप ध्यान रखेंगे 0.03%। क्यों? क्योंकि global warming is a big problem और इसको भी ब्लेम किया जा रहा है इन एपिडेमिक्स के पीछे, ठीक है। अब देखिए हांटा वायरस है, जूनोटिक डिजीजेज इतने सारे आ रहे हैं, एच टेन एन थ्री अभी रिसेंटली इमर्ज हुआ चाइना में फिर से, वुहान वायरस या कोरोना वायरस जो भी कहना चाहो, ठीक है, ये तो था ही, इसके इतने सारे वेरिएंट्स आ रहे हैं, है ना। तो इसमें कहीं ना कहीं हम ब्लेम कर रहे हैं कि हमने जो इन्वायरमेंट का दोहन किया है, कार्बन डाइऑक्साइड के परसेंटेज बढ़ाया है, ये भी रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। तो ये भी परसेंटेज आपको याद रखना है, आप इसको आराम से ग्लोबल वार्मिंग के डेटा में कोट कर सकते हो, ठीक है। चलो अब आगे देखते हैं पहली चीज कि इसको बनाया कैसे जाता है इंडस्ट्रियल फॉर्म में, या फिर मतलब हाईली कॉन्सेंट्रेट कैसे किया जाता है। पहली चीज, atmospheric oxygen is sucked into compressor, ठीक है। एक एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन को उठा करके एक कॉम्प्रेसर में लेके जाते हैं, वहाँ बहुत ज़्यादा कॉम्प्रेस कर देते हैं, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, अब इस ये जो कॉम्प्रेस्ड एयर है इसको क्या करते हैं, प्योरीफाई करते हैं। प्योरीफाई कैसे करोगे आप भाई, देखो जब कॉम्प्रेस करोगे तो टेम्परेचर उसका क्या होगा, बढ़ जाएगा, ठीक है, हॉट एयर जाएगी, ठीक है, और ये हाई प्रेशर में है, इसका क्या करते हैं हम लोग, फ्रीजिंग कोल्ड वाटर से पास करवाते हैं, ठीक है। इसके कारण क्या होता है, ये जो कॉम्प्रेस्ड एयर होती है ये क्या हो जाती है, सडनली कोल्ड हो जाती है, ठंडी हो जाती है, ठीक है। और ये जो ठंडी एयर रहती है इसको फिर एक सेपरेटर से पास करवाया जाता है। सेपरेटर से पास करवाने से क्या होता है, जो आपका ड्राई आइस है, ड्राई आइस मतलब सॉलिड CO2, ध्यान रखना ड्राई आइस किसको बोलते हैं, ये बोलते हैं सॉलिड CO2 को, मतलब फ्रोजन CO2, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड को अगर आप जमा दो तो वो क्या कहलाता है, ड्राई आइस कहलाता है, ठीक है। तो इस सेपरेटर स्टेज पे आपका जो ड्राई आइस है वो निकल के बाहर हो जाता है, ठीक है। तो ध्यान दो यहाँ पे कितना कोल्ड कंप्रेसर जो एयर होती है इसमें कितना होता है, air is cool to minus ten degree Celsius to fifteen degree Celsius, ठीक है, माइनस फिफ्टीन डिग्री सेल्सियस। तो निगेटिव टेम्परेचर कर दिया जाता है, मतलब जीरो, सब जीरो टेम्परेचर पर लेके जाते हैं, बट बहुत ज़्यादा नीचे भी नहीं लेके जाते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड तो पहले निकल गई आपकी ड्राई आइस के फॉर्म में, ठीक है। इसके बाद जो मेजर बचता है ऑक्सीजन, नाइट्रोजन एंड आर्गन, ठीक है। तो इसको हटाने के लिए आपको माइनस टू हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तक फ्रीज करना पड़ेगा, ध्यान रखना है। इसी को क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजीज भी कहते हैं, ठीक है। क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजीज में आप इस लेवल के टेम्परेचर पर लेके जाते हो और ऑब्जेक्ट्स को प्रिजर्व करते हो। क्रायोजेनिक लेवल के टेम्परेचर पे जाने पे ऑब्जेक्ट्स का प्रॉपर्टीज बिल्कुल बदल सकता है। आप सभी ने वो एक्सपेरिमेंट देखा होगा कि एक रोज फ्लावर को लिक्विड नाइट्रोजन में जब आप डुबाओगे, उसको बाहर निकालोगे तो it will become crisp, एकदम क्रिस्प हो जाएगा। और आज की डेट में लिक्विड नाइट्रोजन को हम ये कोशिश कर रहे हैं हर किचन तक पहुंचाई जाए, हालांकि ये खतरनाक है, ओपन हैंड के साथ हैंडल करने के लिए, ठीक है। जैसे माइक्रोवेव ओवन होता है, आपको उसके लिए स्पेशल ग्लव्स चाहिए होते हैं कोई भी गर्म चीज़ को पकड़ के निकालने के लिए, वैसे लिक्विड नाइट्रोजन के साथ भी ये चीज़ रहेगी, आपको special gloves and precautionary tools चाहिए होंगे, ठीक है। But still it is affordable commodity nowadays, ठीक है। तो आपको आइसक्रीम खानी हो जल्दी से तो आप उसको लिक्विड नाइट्रोजन में फ्रीज करके यूज़ कर सकते हो, ठीक है। I hope बिल्कुल क्लियर है आपको ये चीज़, ठीक है। तो माइनस टू हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे जाते ही फिर आपका तब डिफरेंशियल कूलिंग भी स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। तो ऐसा टेम्परेचर आएगा कि लिक्विड एयर में कि आपका जो एक्सपेंशन जेट के थ्रू आपका नाइट्रोजन एंड आर्गन बाहर निकल जाएगा गैसियस फॉर्म में इवेपोरेट होकर के, और आपका जो कहते हैं लिक्विड ऑक्सीजन है वो फाइनली प्योर फॉर्म में अलग से रख लिया जाएगा। तो ध्यान रखना, इसको बोलते हैं हम लोग फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन कॉलम। दोस्तों ध्यान रखना, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन जो प्रोसेस है इसका और भी जगह कई जगह यूज होता है, और सबसे बेस्ट यूजेज है पेट्रोलियम इंडस्ट्री में, ठीक है। पेट्रोलियम क्या है बेसिकली क्रूड ऑयल जो कहते हैं हम लोग, काला जो तेल होता है उसको क्या करते हो आप, धीरे धीरे अलग अलग टेम्परेचर पे गर्म करते हो। तो एक सर्टेन टेम्परेचर पे क्या निकलेगा आपका, सपोज करो पेट्रोल निकल रहा है, पेट्रोल के फ्यूम्स ऊपर उठेंगे, उसको ठंडा करके आप अलग से निकाल लोगे, ठीक है। फिर उससे थोड़ा सा टेम्परेचर बढ़ाए, मैं एग्जैक्ट सीक्वेंस में नहीं बोल रहा हूँ, जस्ट एग्जांपल देने के लिए समझा रहा हूँ, ठीक है। कि सपोज करो आपके पास ऐसी एक बॉटल है और आपको पता है कि इसके जितने भी, इसमें जितने भी लिक्विड हैं, इसमें जितने भी, जैसे सपोज करो इसमें आपने पेट्रोलियम भर दिया या लिक्विड एयर भर दी, ठीक है, लिक्विड एयर या पेट्रोलियम भर दी, आपको पता है कि हर गैस का अलग-अलग बॉइलिंग पॉइंट है, ठीक है। तो सबसे पहले सबसे कम हीट दोगे, सबसे कम हीट दोगे मतलब सपोज करो कि पेट्रोल 20 डिग्री सेल्सियस पे बॉयल होने लगता है, सपोज करने को कह रहा हूँ, मान मत लेना कि 20 degree Celsius is boiling point, क्यों? क्योंकि ऑब्वियसली बात है यार, टैंक में आप पेट्रोल डलवाते हो गैसियस फॉर्म में नहीं होता है, ठीक है। तो सपोज करो कि मतलब चलो 30 या 40 मान लो इसको, ठीक है, 40 degree Celsius is the evaporation point या बॉइलिंग पॉइंट ऑफ पेट्रोलियम। तो क्या होगा, सबसे पहले पेट्रोल ऊपर उठेगा और इसको हम क्या करेंगे, एक वाटर ट्यूब से ठंडा करके एक अलग बॉटल में जमा कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद क्या करेंगे, टेम्परेचर हल्का सा बढ़ाएँगे, क्या करेंगे, टेम्परेचर फिर से हल्का सा बढ़ाएँगे, से 60 डिग्री कर दिया, 60 डिग्री सेल्सियस। अब सपोज करो 60 degree Celsius is the boiling point of diesel, ठीक है, सपोज कर लो, मैं फिर से बोल रहा हूँ एग्जैक्ट डेटा नहीं है, ठीक है। तो डीजल अब क्या होगा, पेट्रोलियम तो पूरा बॉयल होकर निकल गया 40 डिग्री सेल्सियस पे, उस समय डीजल था वो बहुत नॉमिनल बॉयल हो रहा था, है ना। तो अब जैसे ही 60 पे जाएगा तो डीजल बहुत ज़्यादा मात्रा में बॉयल होकर ऊपर वेपर के फॉर्म में उठने लगेगा। तो अब जो बारी है, अब डीजल अलग होगा, तो उसको अलग बॉटल में आप निकाल लोगे। फिर इसके बाद इसी तरह से करते करते सारे जो कंपोनेंट्स हैं आपको अलग करने हैं। पेट्रोलियम के एंड में कोल तार बचता है, जो काला रंग का डामर बनता है ना, रोड एस्फाल्ट जिसको बोलते हैं, ठीक है, तो वो एक तरह से बाई प्रोडक्ट के फॉर्म में आपके पास बचेगा and that is called coal tar, ठीक है। तो इस पूरी प्रोसेस को कहा क्या कहते हैं, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। इसी प्रोसेस को यूज करके हम लोग लिक्विड एयर से आपके नाइट्रोजन, आर्गन और ऑक्सीजन को भी अलग-अलग करते हैं। क्यों? क्योंकि इन तीनों गैसेस का बॉइलिंग पॉइंट बिल्कुल अलग-अलग है, ठीक है। I hope आपको बिल्कुल क्लियर कट समझ में आ रहा है। इसको क्या बोलते हैं, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, ठीक है। टेक्नोलॉजी एक ही है, कई तरह से यूज की जा सकती है, ठीक है।
चलिए अब आगे चलते हैं। तो सबसे पहले देखो, सबसे पहले Medical Oxygen को जनरेट कैसे किया जाता है, उसके लिए और प्रोसेसेस है। देखो ये तो बिल्कुल बेसिक चीज़ हो गई कि हाँ भाई ये हमारा ट्रेडिशनल तरीका चलता आ रहा है, ठीक है। तो ऑब्वियस ही बात है इस तरीके पे भी कोई टेक्नोलॉजी होगी, उसका नाम हम रखेंगे। और इसके अलावा दूसरी भी टेक्नोलॉजीज हम ढूंढेंगे जिसको हम ज़्यादा क्विकली अप्लाई कर सकें। फॉर एग्जांपल मैं अभी बताता हूँ आपको, जियोलाइट्स का यूज़ करते हैं हम लोग, ठीक है। जियोलाइट सुपर एब्जॉर्बेंट्स होते हैं जो कि आपके एलुमिना और सिलिका से बनते हैं और उसमें कोई भी सर्टेन मॉलिक्यूल को एब्जॉर्ब करने की टेंडेंसी होती है, ठीक है। वो किसी भी मॉलिक्यूल को एब्जॉर्ब कर सकते हैं। जियोलाइट का सबसे बेहतरीन यूज़ होता है आपका आयन सेपरेशन में, ठीक है। जब आप पानी प्योरीफाई करते हो ना, पानी प्योरीफाई करते हो तो उसमें भी आयंस को अलग कर देता है एकदम सीधा सीधा, है ना। तो इसमें भी इसका बहुत अच्छा यूज़ है जब आपको हार्ड वाटर को सॉफ्ट वाटर में कन्वर्ट करना होता है, ठीक है। तो आपका जो वाटर, जो ड्रिंकिंग वाटर की प्रोसेसिंग होती है उसमें भी जियोलाइट फिल्ट्रेशन लगाया जाता है कभी-कभी जब बहुत गंदा पानी हो या कोई पर्टिकुलर आयन निकालना हो, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा आप। चलिए अब सबसे पहले है क्रायोजेनिक डिस्टिलेशन। तो क्रायोजेनिक डिस्टिलेशन I hope आपको समझ में आ रहा है, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन का ही दूसरा नाम है। इसमें क्रायोजेनिक वर्ड क्यों जोड़ दिया गया, क्योंकि मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था माइनस टू हंड्रेड डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर अचीव हो जाता है, ठीक है। अब इसमें क्या है, liquid medical oxygen LMO with 99.5% purity is manufactured using cryogenic distillation techniques to get liquid oxygen. I hope बिल्कुल क्लियर है कि आप माइनस टू हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे एयर को पहले फ्रीज करते हो, ठीक है, वो लिक्विड फॉर्म में आ जाता है। उसके बाद फिर आप उसको थोड़ा थोड़ा हीट करते हो सो that कि नाइट्रोजन का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो पहले अचीव हो, नाइट्रोजन बाहर हो गई, आर्गन का अचीव हो, फिर उसका आर्गन बाहर हो गई, और उसके बाद फिर फाइनली हमने ऑक्सीजन को अलग से स्टोर कर लिया। I hope बिल्कुल क्लियर है। This LMO is then supplied to distributors where it undergoes a process of regasification and filled in cylinders. तो ध्यान रखना है, इसके बाद जो ये लिक्विड Medical Oxygen है इसको फिर से गैसीफाई करके आप सिलेंडर्स में प्रेशर के साथ फिल कर देते हो, ठीक है। इवन लिक्विड ऑक्सीजन के फॉर्म में भी आपको सिलेंडर मिल जाते हैं, ठीक है। बिल्कुल क्लियर कट रखना, बिल्कुल सिंपल प्रोसीजर है, कोई डिफरेंस नहीं है, ठीक है, जो समझा चुका हूं। इसके बाद आता है ऑक्सीजन कंसंट्रेटर, ठीक है। It is an electrically powered medical device designed to concentrate oxygen from ambient air. तो दोस्तों ये इसमें मतलब एज सच प्रोसेसिंग कोई बहुत मेजर नहीं होती है। इसमें क्या करेंगे हम लोग, कंसंट्रेट करेंगे एयर को, बाहर से एयर लेंगे, ठीक है, उसमें जो पॉल्यूटेंट्स हैं, ठीक है, उसको अलग कर लेंगे और उसके बाद उसको एक सीव से पास करवाएंगे। सीव किसकी बनी होगी, नाइट्रोजन एब्जॉर्बिंग जियोलाइट मेम्ब्रेन्स की बनी होगी, ठीक है। और इससे क्या होगा, जियोलाइट जो होंगे वो आपके उन सीव्स में ट्रैप हो जाएंगे, जियोलाइट के साथ बंध जाएंगे, फंस जाएंगे उनके अंदर और आगे निकल जाएगी तो केवल कॉम्प्रेस्ड ऑक्सीजन, ठीक है। ध्यान रखना, जियोलाइट की सीव टाइप से बना दी जाएगी और जितने भी नाइट्रोजन मॉलिक्यूल्स होंगे वो इन्हीं सीव पे जाकर अटैच हो जाएंगे, फिक्स हो जाएंगे। इन जियोलाइट को आपको फिर से आपको रेजुविनेट करवाना पड़ेगा, इसमें से नाइट्रोजन बाद में रिलीज करवानी पड़ेगी, तो वो फिर भी रिलेटिवली फीसिबल है। अभी के लिए हमारा काम तो हो रहा है ना कॉम्प्रेस्ड ऑक्सीजन। इसके बाद आता है प्रेशर स्विंग एब्जॉर्प्शन प्लांट्स, ठीक है, ये सबसे रिसेंट टेक्नोलॉजी है प्रेशर स्विंग एब्जॉर्प्शन प्लांट्स, ठीक है। तो PSA plant absorbs nitrogen from ambient air to concentrate oxygen for supply to hospitals. They operate at near ambient temperature and use specific absorbent material like zeolites, activated carbon, molecular sieves etcetera to trap oxygen at high pressure. ध्यान रखना, ये क्या करते हैं, ऑक्सीजन को ही ट्रैप कर लेते हैं, ठीक है, और ऑक्सीजन को एक साइड में भेज देते हैं। तो बेसिकली आप किसी भी तरीके से करो, पहले नाइट्रोजन अलग कर लो, फिर चाहे ऑक्सीजन अलग कर लो, ठीक है। तो बेसिकली ऑक्सीजन को हाई प्रेशर पे भी जनरेट करवाने के लिए ये दोनों टेक्नोलॉजी सेम है, ठीक है, oxygen concentrator and pressure swing absorption plant. But फर्क ये है कि ये ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी है और इसीलिए इसमें ऐसे फीचर्स हैं कि एम्बिएंट टेम्परेचर पे भी काम कर सकती है और हॉस्पिटल में भी इसको यूज़ कर दिया जा सकता है डायरेक्ट बेसिस पे, ठीक है। ध्यान रखना, इसमें जो ऑक्सीजन है ये 92 टू 95% तक प्योर होती है, 92 टू 95% तक प्योर होती है, ठीक है, बिल्कुल क्लियर कट याद रखना। चलो ये तीनों प्रोसीजर I hope आपको समझ में आ गई है। प्रेशर स्विंग एब्जॉर्प्शन प्लांट्स, उसके बाद oxygen concentrator and cryogenic distillation, ये तीनों प्रोसेस आप ध्यान रखिएगा, ये तीनों ही बेहद इंपॉर्टेंट है for your exam perspective. Principle भी बता दिया, यहाँ केमिकल रिएक्शंस हो रहे हैं और केमिकल रिएक्शंस में यहाँ ज़्यादा फिल्टर्स लगाए जा सकते हैं आपके प्रेशर स्विंग एब्जॉर्प्शन प्लांट में। ऑक्सीजन कंसंट्रेटर में मोस्टली जियोलाइट होता है, ठीक है, और यहाँ पे ज़्यादा ऑप्शंस रहते हैं, मतलब कि आपके एक्टिवेटेड कार्बन भी यूज़ कर सकते हैं, मोलिकुलर सीव भी यूज़ कर सकते हो और जियोलाइट भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। चलो अब देखो रीजंस फॉर शॉर्टेज की अगर मैं बात करूं कि क्यों कमी पड़ी, भाई ऑक्सीजन तो ठीक है चलो कम पड़ी, हमने कोशिश की और धीरे धीरे मिटिगेट भी किया कुछ हद तक, लेकिन पहली स्टेज में कमी ही क्यों पड़ी, ठीक है। तो वाई शॉर्टेज, पहला है uneven distribution through supply and logistic chain, ठीक है। तो ऐसी बात नहीं है कि पूरे देश में ऑक्सीजन कम थी, ठीक है, ऑक्सीजन हमारे देश में रिलेटिवली काफ़ी ज़्यादा है। अगर आप रिपोर्ट से पढ़ेंगे तो जो पीक डिमांड आई थी नियर अबाउट 6 मेगा टन या मेट्रिक टन की डिमांड आई थी, जबकि हमारी कैपेसिटी जो प्रोडक्शन कैपेसिटी थी नियर अबाउट 7 मेट्रिक टन की थी, ठीक है। तो रीज़न क्या था कि भाई कुछ जगह पे जहां इंडस्ट्रियल हाउसेस बसे हुए हैं वहां तो बहुत आराम से प्रोडक्शन चल रहा है, लेकिन हर जगह पे इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं था। फॉर एग्जांपल आप देखिए दिल्ली में स्पेसिफिकली एयरफोर्स की मदद ली गई थी आपका Medical Oxygen को सप्लाई करने के लिए, ठीक है। तो uneven distribution was one of the major cause of shortage, कहीं पे बहुत एक्सेस था, कहीं पे कम था। इसके अलावा होर्डिंग ऑफ ऑक्सीजन सिलेंडर भी देखने को मिली थी, ठीक है। अब मैं इसमें नाम नहीं लेना चाहता हूँ, कुछ हिंदू मुस्लिम का भी इसमें बवाल हुआ था कि एक्चुअली कोई मुस्लिम पर्सन पे एलिगेशन थे, but at the end he became Hindu, ठीक है। तो ये होर्डिंग सिलेंडर की भी देखी गई थी। इसके अलावा oxygen wastage and unnecessary usage की भी खबरें आई थी। कुछ हॉस्पिटल्स में ऐसा कहा गया था कि कुछ जगह पे अननेसेसरी ऑक्सीजन दिया जा रहा है जबकि नहीं देना चाहिए था, जस्ट फॉर मनी सेक, ठीक है, पैसे के लिए केवल ऐसा किया जा रहा है। बट स्टिल डॉक्टर का उस समय का जजमेंट बहुत क्रूशियल होता है, इसलिए डॉक्टर्स पे आप ब्लेम नहीं डाल सकते। Doctors too were naive about this disease, क्योंकि आज तक किसी मेडिकल बुक में इतनी खतरनाक पैंडेमिक इस तरीके से फैलेगी ये नहीं नोटिस था। Corona virus all together new है ह्यूमंस में, ठीक है, तो डॉक्टर्स को भी नहीं पता था कि किस लेवल पे किस तरीके से जाना है, और कल को पेशेंट की डेथ हो जाती है तो फिर कौन बेचारा फंसता है, डॉक्टर्स। डॉक्टर्स किसी की डेथ हो जाए तो भी ब्लेम कर रहे हैं, किसी की लाइफ बचाने के लिए कुछ एक्स्ट्रा भी कर दे रहा है तो भी ब्लेम कर रहे हैं, ठीक है। तो कोई क्लियर कट प्रोटोकॉल नहीं था कि यही ऑक्सीजन इतनी ही मात्रा में लगानी है। तो ऐसे केसेस में कई बार देखा गया था कि ऑक्सीजन वेस्टेज भी हो रही है और साथ साथ अननेसेसरी यूज भी किया जा रहा है, ठीक है। इसके अलावा lack of cylinder and cryogenic tankers, दोस्तों ये सबसे बड़ा कारण था कि हमें ऑक्सीजन नहीं मिल पा रही थी। एक चीज समझना कि हमारे पास सात मैट्रिक टन यूजेज मतलब प्रोडक्शन है, ठीक है, किसके लिए, कौन बना रहा है उसको, इंडस्ट्रीज बना रही है। कौन बना रहा है, इंडस्ट्रीज बना रही है। अब इंडस्ट्रीज का क्या है भाई, ये मेटलर्जिकल इंडस्ट्री बना रही है, वहीं अपना लोकल पाइप डाला और यूज कर लिया। भाई हॉस्पिटल में कैसे पहुंचाओगे, पहुंचाने के लिए क्या चाहिए, क्रायोजेनिक टैंकर एंड सिलेंडर। इन दोनों की इंडिया में भारी कमी थी और ये सबसे बड़े कारण थे कि हमारे पास ऑक्सीजन टाइम पे नहीं पहुंच पाया। ये सबसे बड़े कारण थे लॉजिस्टिक फेलियर का एक एग्जाम्पल सबसे बड़ा है, ठीक है, लॉजिस्टिक फेलियर का बहुत बड़ा एग्जाम्पल है दोस्तों, ध्यान रखना। एक्चुअली में हमारे यहाँ Medical Oxygen कमी नहीं थी, हमारे कमी किसकी थी, सिलेंडर एंड क्रायोजेनिक टैंक की थी, ठीक है ना। ये सबसे बड़ा फैक्ट था दोस्तों, ध्यान रखने वाली चीज थी, ठीक है। चलो, इसके अलावा हॉस्पिटल्स भी ओवरक्राउडेड हुए थे, बिल्कुल ऑब्वियस सी बात है। जब भाई अब बिहार में एक केस आया था कि आपके एम्बुलेंस कितने सारे बंद पड़े हैं, हॉस्पिटल्स में ऑक्सीजन कंसंट्रेटर बट काम नहीं कर रहा है। प्रॉब्लम वाज कि स्किल्ड पर्सन ही नहीं है, कौन ऑपरेट करना जानता है भाई ऑक्सीजन सिलेंडर को, कौन जानता है कि भाई कैसे कब नाजल से आपको मतलब वो ट्यूब लगा करके देनी है प्रॉपर, या फिर केवल अपर साइड में ही आप वो उसके मास्क जो भी है लगा देंगे उससे काम चल जाएगा, है ना। तो इसके लिए क्या चाहिए आपको, प्रॉपर ट्रेंड स्टाफ चाहिए। इंडिया में नर्सेज एंड डॉक्टर्स का जो नंबर है that is highly skewed और बहुत कम है डब्ल्यू एच ओ स्टैंडर्ड्स के हिसाब से, ठीक है। इसके अलावा lack of will of manufacturers due to short lived demand, तो ये भी एक रीजन था कि हाई मतलब तुरंत तुरंत जो मैन्युफैक्चरर्स थे वो भी बहुत ज़्यादा अपस्केल नहीं करना चाह रहे थे। क्यों? क्योंकि ये बहुत शॉर्ट लिव्ड डिमांड होने वाली थी, एक से दो महीने के लिए डिमांड आएगी और उसके चक्कर में अगर हम बहुत सारे ऑक्सीजन कंसंट्रेटर खरीद लें तो ये लॉन्ग टर्म में हमारा कॉस्ट भी रिकवर नहीं कर पाएंगे, ठीक है। बट स्टिल कहीं तो अपने को करना चाहिए था, है ना। कोई बात नहीं, गवर्नमेंट ने इसके लिए बहुत सारे इनिशिएटिव लिए and government did relatively applaudable job, ठीक है। इमरजेंसी सिचुएशन में दोस्तों हम ब्लेम नहीं कर सकते एग्जैक्टली कि यही गलत था वही गलत था। पीछे पलट के देखना और ब्लेम करना बहुत आसान है, उस सिचुएशन में रह के डिसीजन लेना, ठीक है, वो बहुत मुश्किल काम होता है, ठीक है। आज की डेट में हम नेहरू जी को गरिया सकते हैं, बट जब हम उनके शूज़ में होते, जब हम उनकी कंडीशंस देख रहे होते, उनके हालात देख रहे होते, तब शायद हम उनसे सिंपथाइज करते। He was a very tall leader at that time with no opposition. कोई उनके अपोजिशन में खड़ा ही नहीं हो पाता। अगर वो इतने बुरे होते तो ज़रूर था कि कोई ना कोई तो खड़ा होता, है ना। तो ये सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें मैटर करती हैं दोस्तों, ठीक है। चलो अब सबसे पहले गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स की हम बात करें तो देखो एक चीज़, waived off basic custom duty and health cess, ठीक है, waived off basic custom duty and health cess. तो आपको पता है, ऑब्वियस सी बात है, गवर्नमेंट ने ऑक्सीजन से रिलेटेड जितने भी इक्विपमेंट्स थे और प्लांट्स थे उस पर कस्टम ड्यूटी और हेल्थ सेस तुरंत हटा दिया था ताकि मैक्सिमम से मैक्सिमम हेल्प आ सके। इसके अलावा फर्स्ट टाइम इंडिया ने फॉरेन एड भी लिया था, ठीक है, किसी डिजास्टर को मैनेज करने के लिए आज तक हम कभी एड नहीं ले रहे थे। ये फर्स्ट टाइम था कि हमने चाइना तक से एड लिया। सोचिए, चाइना हमारा इतना एडवर्सरी कंट्री है, हम पे हमेशा मतलब कुछ ना कुछ बदमाशियां करता रहता हमारे अगेंस्ट, कॉन्स्पिरेसी करता रहता है, एस्पियोनाज करता रहता है, उसके बावजूद हमने उससे भी हेल्प ली थी, ठीक है। इंडियन एयरफोर्स के प्लेन को डिप्लॉय किया गया था ताकि आपको दिल्ली एंड जो रिमोट एरियाज हैं वहाँ पे जल्दी से जल्दी ऑक्सीजन पहुंचाई जा सके। इसके अलावा इंडियन रेलवेज ने भी एक रोरो एक्सप्रेस नाम से फैसिलिटी ऑन की थी और जल्दी से जल्दी ऑक्सीजन पहुंचाने की कोशिश की। तो आप ये ध्यान रखेंगे, आपके मेंस में ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा दोस्तों, ठीक है, ध्यान रखना मेंस के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ इसको नोट कर लो, मैं कहूँगा, ठीक है। और बेटर इसी तरीके से नोट कर लो यार, ग्राफ बनाने के मार्क्स मिलते हैं, आपको ही पता है बना बनाया ग्राफ मिल रहा है तो क्यों छोड़ रहे हो, है ना। Exempted the require, uh, requirement of permit for vehicles to transporting oxygen. तो अभी आपको पता है जीएसटी में आपको कहीं भी कुछ भी ट्रांसपोर्ट करना है तो उसके पीछे ई चालान जरूरी है जो कि प्रॉपरली जनरेट होगा। लेकिन इस बार इसमें भी एग्जेम्पशन दे दिया गया था कि कोई भी ट्रक ऑक्सीजन लेके जा रहा है तो let it go, कहीं भी जाए कोई दिक्कत नहीं है। इसके अलावा हमने इंपोर्ट भी किया था कितना, 50,000 टन ऑफ ऑक्सीजन, पचास हज़ार टन ऑफ ऑक्सीजन हमने इंपोर्ट किया था। इसके अलावा डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट को भी इन्वोक किया गया था ताकि कोई होर्डिंग ना हो और साथ-साथ जो भी मतलब पर्सन है जो कि पता चल रहा है कि ऐसे बदमाशियां कर रहा है या फिर कोरोना एक्सेस फैला रहा है तो उसको आ, बंद किया जा सके और उसको रोका जा सके, ठीक है। Identification of hospitals for installing PSA plants, तो ये भी जरूरी था। जो कोरोना सेंटर्स थे जहाँ पे आपके पास स्किल्ड स्टाफ था, स्पेस था, वहाँ पे ही आप सबसे पहले प्रायोरिटी दोगे पीएसए प्लांट्स को। इसके अलावा नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी ने भी कैप कर दिया था Medical Oxygen के सिलेंडर के प्राइसेस को, सो that यहाँ पे भी कालाबाजारी ना हो और साथ साथ हॉस्पिटल्स भी बदमाशी ना करें, अननेसेसरी लूटमार ना मचाएं, ठीक है। NPPA, national pharmaceutical pricing authority. इसके अलावा कुछ ग्रीन कॉरिडोर भी बनाए गए थे और साथ ही साथ आपका ऑक्सीजन यूज़ को इंडस्ट्रीज में बैन कर दिया गया था कुछ दिनों के लिए, ठीक है, ताकि आप प्लीज़ जो भी industrial oxygen है उसको Medical Oxygen की तरफ डाइवर्स, डाइवर्ट कीजिए। एट the end दोनों मोटा मोटी सेम ही रहते हैं, ठीक है। आप सोचिए 90% प्लस प्योरिटी ऑफ ऑक्सीजन चाहिए तो ऑब्वियसली बात है वो industrial oxygen के बराबर हो गई, है ना। अब देखो इसके अलावा इंडिया को और क्या कर सकती थी, ठीक है। तो India has sufficient daily production capacity and stock to fulfil the demand. मैंने पहले ही बताया था कि पीक डिमांड भी अप्रॉक्सीमेट 6 मेगाटन के आजू बाजू पड़ी थी, जबकि हम मोटा मोटी बोले तो 7 मेगाटन के आजू बाजू बना रहे थे। बट प्रॉब्लम क्या आई थी, सप्लाई चेन लॉजिस्टिक्स की, ठीक है। तो इसीलिए ऑप्टिमाइज करना जरूरी था सप्लाई चेन्स को, ठीक है। और ये चीज़ जो है आज की डेट में भी की जा सकती है, क्योंकि अभी कोरोना की थर्ड एंड फोर्थ वेव भी एक्सपेक्टेड है, ठीक है। इसके अलावा proper assessment and analysis of oxygen demand and procurement system, ठीक है। आप ध्यान दीजिए, प्रॉपर असेसमेंट भी बहुत जरूरी है ऑक्सीजन डिमांड और प्रोक्योरमेंट सिस्टम का। इसके अलावा rational use of medical oxygen, ensuring that there is no wastage of oxygen. तो इसके लिए भी क्या करना चाहिए, आपका जो आईएमए है उसको एक प्रोटोकॉल या फिर एम्स के कंसल्टेशन के साथ आप जो हेल्थ मिनिस्ट्री है, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ, इसको एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर रिलीज करना चाहिए, एसओपी, ठीक है, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर रिलीज करना चाहिए कि इन जनरल आपको इतना इतना देना है ऑक्सीजन। इमरजेंसी केसेस की बात हर जगह कुछ अलग रहती है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट था दोस्तों। अब सवाल पे आते हैं जो कि हमने आपसे पहले पूछा था, ठीक है। पहली चीज क्या थी, Bowman's capsule are the site of oxygen exchange. दोस्तों आप लोगों ने बेसिक बायोलॉजी भी पढ़ी होगी तो आपको पता होना चाहिए बोमैन कैप्सूल लंग्स में नहीं किडनी में होते हैं, ठीक है। और नेफ्रॉन के एक जो एक्सचेंज यूनिट है ना उसको बोमैन कैप्सूल कहते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल आप उल्टी साइड पकड़ ले गए हैं अगर आपने इसको सही किया है तो। अच्छा, अब एलिमिनेशन कैसे लगेगा, आप खुद देखिए यहाँ पे Bowman's capsule are the site of oxygen exchange, ठीक है। आपको पता है, अगर सपोज कीजिए आपने बेसिक भी पढ़ा होता तो आपको पता होता कि ये एल्वियोली है, क्या है, एल्वियोली, ठीक है। आप यहाँ पिक्चर देख सकते हैं, जो लंग्स होती है, लंग्स में आपके ब्रोंकियोल जाता है, ब्रोंकियोल से आपका क्या बनता है, ये टर्मिनल ब्रोंकियोल बनता है, क्या बनता है, टर्मिनल ब्रोंकियोल। उसके बाद फिर आता है आपका रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल, ठीक है। और एंड में जो रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल होता है वो sac like, sac like structure में कन्वर्ट हो जाता है। देख सकते हैं ऐसा सैक है ना, ये देख सकते हैं यहाँ पे आप, इस तरह का सैक मतलब होता है बोरा, ठीक है। इस तरह से सैक लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है जो कि झोले की तरह होता है, अंदर से खोखला होता है, उसमें ऑक्सीजन जाती है और इसी पे कैपिलरी सेल्स भी आती हैं। देखिए आप आर्टरी देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, आर्टरी एंड वेन्स आते हैं। पल्मोनरी आर्टरी आएगी जो कि गंदा ब्लड लेके आएगी, जिसमें रिलेटिवली ज़्यादा CO2 होगा, और यहाँ पे क्या होगा, ऑक्सीजन यहाँ चली जाएगी और CO2 अंदर चली आएगी। I hope बिल्कुल क्लियर है। देखिए आप ये थर्ड फिगर में जिसके सामने मैं ऑलमोस्ट खड़ा हूँ, ठीक है, तो आप यहाँ देख सकते हैं ब्लड से मैं ऑक्सीजन जा रहा है और CO2 बाहर हो जा रहा है, ठीक है। तो I hope ये बिल्कुल क्लियर डायग्राम है, आपके दिमाग में छप रहा है हर एक चीज, ठीक है। सबसे पहले क्या हो गया, ब्रोंकियोल हो गया, ब्रोंकियोल के बाद क्या हो गया, टर्मिनल ब्रोंकियोल हो गया, और उसके बाद रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल, और उसके बाद क्या है, एल्वियोली। ये देखिए एल्वियोली एंड एल्वियोलियर सेल। तो जब आपको न्यूमोनिया या कोई भी फ्लूइड भरता है तो that gets into alveolar sac, ठीक है, एल्वियोलर सैक। तो यहाँ पे क्या होता है, आपका पानी भर जाता है और आपका जो फ्लूइड एक्सचेंज है वो प्रॉपर नहीं हो पाता है। और जब आप प्रोनिंग पोजीशन में जाते हो तो प्रोनिंग पोजीशन में क्या होता है, आप हमेशा आगे के जो सेल्स होते हैं इनको यूज कर रहे होते हैं, ठीक है। लेकिन जो बैक है आपका, डोर्सल साइड है, पीछे की साइड, ठीक है, वहां पे कुछ सेल अभी भी रह जाते हैं जो कि हमेशा यूज नहीं होते। और जो प्राइम इन्फेक्शन होता है, चूंकि आप ये आगे के लंग्स का ज़्यादा यूज कर रहे हो, आगे के पोर्शन का ज़्यादा यूज कर रहे हो, इसके कारण आपका जो इन्फेक्शन होता है वो प्राइमरीली आगे वाले पोर्शन में ज़्यादा होता है। तो जब प्रोनिंग पोजीशन में जाते हो, जब आप लेटते हो प्रोनिंग पोजीशन जाते हो, I hope आपको पता हो, अगर नहीं पता हो तो प्लीज़ गूगल सर्च कीजिए। तो उस केस में आपके जो डॉर्सल साइड, पीछे की साइड के जो लंग्स होते हैं, उसके कुछ सेल जो अभी तक डॉर्मेंट पोजीशन में थे वो एक्टिवेट हो जाते हैं और वहाँ पे ऑक्सीजन सप्लाई बढ़ जाती है। इस कारण से अगर आपको एक्यूट प्रॉब्लम आ रही है ऑक्सीजन कंसंट्रेशन की आपकी बॉडी में, इसलिए कहा जाता है थोड़ा सा हेल्प कर सकती है आपको हेल्प उस समय अगर आप प्रोनिंग पोजीशन में लेट जाएं, ठीक है। तो बिल्कुल I hope ये क्लियर है आपको, ठीक है। इसका बेसिक आपको समझ में आ गया साइंस सेक्शन का। चलिए आगे चलें। बोमैन कैप्सूल ध्यान रखना किडनी में होता है, ठीक है, तो फिल्टरेशन के काम आएगा, not oxygen exchange या गैसियस एक्सचेंज के काम आएगा, ठीक है। और ये डायग्राम ध्यान रखना थोड़ा सा दिमाग में, ठीक है, तो चीज़ें चलती रहेंगी। Medical oxygen also has 21% oxygen mixed with nearly 79% nitrogen. दोस्तों यही ऑक्सीजन अगर देनी होती तो हम तो सांस तो ऑलरेडी ले ही रहे हैं कहीं ना कहीं से, ठीक है, तो इसीलिए हमको प्योरीफाई करके देनी होती है, ठीक है। बाबा रामदेव की तरह मत बन जाइएगा, ये दो सिलेंडर लगे हुए हैं, ठीक है। और उसके बाद आता है प्रेशर स्विंग ऑब्जर्व। अच्छा एक और चीज़ बोल दूं, बाबा रामदेव को कुछ कह दिया इसका मतलब ये कतई नहीं है कि मैं आयुर्वेद का बुरा मानता हूँ, ठीक है। अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो मैंने एक लल्लन टाप पे एक बहुत प्यारा डिस्कशन देखा था जिसमें उन्होंने बहुत क्लियर कट कहा है कि एलोपैथी और आयुर्वेदा को मिलाओगे अगर आप, तो इवन एंटीबायोटिक के बिना आप सर्जरी कर सकते हो। आप सोच लीजिए कितना पोटेंशियल है आयुर्वेदा में। एंटीबायोटिक को पूरी तरह से एलिमिनेट करवा दे रही है सर्जरी जैसे क्रिटिकल पोजीशन में, क्रिटिकल मतलब कंडीशन में, ठीक है। तो ऐसे कुछ एक्सपेरिमेंट किए जा रहे हैं कानपुर के डॉक्टर्स के द्वारा and they are very successful in that, बहुत अच्छा रिजल्ट आया है, ठीक है। तो मैं इसको कतई डिनाई नहीं करता हूं कि आयुर्वेदा is bad science या फिर बुरा साइंस है, दोनों अपनी अपनी जगह सही हैं और दोनों को हमें यूज़ करने की जरूरत है कि कहाँ पे कौन सा ज़्यादा फ्रूटफुल होगा, ठीक है। तो इसको समझना ज़्यादा जरूरी है कि कहाँ पे कौन सा फ्रूटफुल होगा, ठीक है। तो वो डिबेट में मैं मतलब ऑब्वियस ही बात है मैं उसको नहीं छोड़ना चाह रहा हूँ, ठीक है। चलो, pressure swing absorption PSA plant uses zeolite to absorb nitrogen in order to produce medical oxygen. तो दोस्तों देखो, ये तो आप कॉमन सेंस से गलत कर सकते थे, ठीक है। चलो आपको पहला पता है, अगर आपने पता है कि मतलब क्या कहते हैं, आपने बेसिक साइंस से पढ़ा है तो पहला आपको पता होना चाहिए, ठीक है। बोमैन्स कैप्सूल, एल्वियोली भी आपको याद होता तो आपको समझ में आ जाता कि यार एल्वियोली टाइप का कुछ था, ये तो था ही नहीं बोमैन कैप्सूल, तो हटाओ इसको, ठीक है। ये हटता तो देखो आपका ए जाता और डी जाता, ये दोनों तो चले गए। अब दूसरा वाला स्टेटमेंट आपको गलत लग रहा है, साफ गलत लग रहा है, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया कि बाबा रामदेव जी तो है नहीं ये, है ना। तो ऑब्वियस ही बात है आपका दूसरा भी गलत होता है, बचता है तीसरा ऑप्शन, ठीक है, थर्ड ऑप्शन is correct. तो दोस्तों इस तरीके से आप कॉमन सेंस भी दौड़ाइए अपना, ताकि आपको हेल्प मिले, ठीक है। जियोलाइट है और ये सारी चीज़ें आपको लेक्चर के दौरान पता चल चुकी हैं। I hope you like the session. तो अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।